हेलो दोस्तों आपका स्वागत है गड़ी वाला में आप जैसे जानते ही होंगे बीएस-3 इंजन की सारी बाइकें इंडिया में बंद हो चुकी है बाइकें एक्टिवा जिनमें बीएस-3 इंजन था उन्हें बंद कर दिया गया है और उसकी जगह बीएस-4 इंजन वाली जो नवी गाड़िया है उन्हें मार्केट में लाया गया है इसी बीच यह हमारी एक्टिवा-4 जी यह मार्केट में लौंच होई है और मैं आपको इसका फर्स्ट लोग दिखाने जा रहा हूं एक काफी इसका डिजाइन तो काफी सिमिलर है एक्टिवा-3 जी की से मिलता जुल एक्टिवा-3 जी से मिलता जुलता है कुछ और यह लुक आप देख सकते हो यह सारी एक्टिवा-3 जी जैसे ही है जो इसमें चेंज है वह आपको मैं दिखा देता हूं जो इसमें पहले एक्टिवा-3 जी थी उसमें जो आप हैडलाइट का स्विच होता था ओन उफ का वह है आप देख सकते हो उसकी जगह यहां पर बंद किया हुआ है कुछ कोई बटन नहीं दिए सिर्फ एक सेल्फ स्टार्ट दिया हुआ है और जब हम इंजन स्टार्ट करते हैं तो इसकी हैडलाइट ओन हो जाती है यह ब्याइस-4 इंजन में है कि जब तक इंजन स्टार्ट तब तक उसकी हैडलाइट ओन रहेगी अब मैं आपको थोड़ा अंदर से दिखाता हूं यह देखिए इसमें काफी स्पेस है सिमिलरी है जैसे एक्टिव थ्रीजे में थी या जो पहले की एक्टिव हो थी उतनी ही स्पेस है हम ज्यादा स्पेस नहीं हम कह सकते ठीक है काफी अच्छी लुक है ठीक है देखने में काफी अच्छी लगती है यह ब्लैक कलर में है आप देख सकते हूं जो इसका बैक था है यह जो इंजन देख सकते हो इसमें जो बीएस फॉर इंजन है उसकी खासियत ही है कि यह थोड़ा पल्यूशन को कंट्रोल करता है जो एक्टिवा 3G थी थी उसमें बीएस थ्री इंजन था वह पल्यूशन थोड़ा ज्यादा करता था इसलिए अब अब अधने की कोई सामने सब्सक्राइब और दूसरा होता है कि आपको लाइट ऑन ओफ करने जोड़त नहीं है अब हमेशा और रहेगी यह सुबह मौर्निंग टाइम हो या इंवनिंग का ताइम वो या फिर नाइट की इसकी हेड लाइट हमेशा अन रहेगी पर यह एक ओ विजो इसमें दिया गया है और इसमें मैं पलिशन के लिए दिया कि जो गया शिक हिर ने olur जादा करते थे और यह गए सब्सक्राइजिंस अच्छी बात